हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल आज हम एक नए प्रड़क्ट की अन्बोक्सिंग करने जा रहे हैं जो की है फिक्स्ट केबल लैप्टोप स्टेंड यह है है कि इसका और यह आप लैप्टोप के नीचे यूज़ कर सकते हैं ताकि एर अच्छे से डिस्पैंस हो और यह कि मैंने अब्जोन से पर्चेस किया है और यह फिक्स्ट केबल लैप्टोप स्टेंड है आप इसे पर्चेस कर सकते हैं क्योंकि इससे अच्छी तरह से एर डिस्पैंस होगी यहाँ देखिए लैप्टोप कूलिंग पैड यह आप पोर्टेबल कूलिंग पैड इसे कह सकते है आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं वैसे तो ये macbook pro computer के लिए हैं आप इसे किसी भी laptop के लिए उस कर सकते हैं तो चलिए इसे open करके देखते हैं और यह उपन हो चुका है तो यह देखिए फिक्स लैप्टॉप कूलिंग पैड तो इसे हम निकाल के देखते हैं और यह देखिए दो छोटे-छोटे कुलिंग पैड हमें मिलते हैं लैप्टॉप स्टैंट कह सकते हैं हम इसे जबहुती छोटे हैं क्योंकि हम अगर कहीं पे रखते हैं पैड पे जाकर लैप्टॉप हम यूज़ कर सकते हैं तो उसके नीचे यह डिस्पैंस होने की जगा नहीं होती तो हम इन्हें रख सकते हैं और यह देखिए यह सिलिकॉन है साइड पे थोड़ा मैटल है तो आप इसे रख सकते हैं हpurpose यहां पर मैटन दिया गया है अगर आप का आप इसे कहीं मैटल स्थीच पर लगाता चाहिए वहां मिल जा सकते हैं यह देखिए यह मैगनेट है ऐसे आप इसे कहीं भी पोड टेबल कैरी कर सकते हैं और कहीं भी अगर आप लैप्टोप चला रहे हैं तो इसे रखके उपर आप लैप्टोप अराम से रख सकते हैं तांकि अच्छी करा से डिस्पेंस हो सके तो अब हम लैप्ट देखिए लैप्टॉप काफी थोड़ा एंगल भी आगा लैप्टॉप के रखने पर थोड़ा एंगल पर अगया है तो यह देखिए साइड से इस एंगल पर आगया है यह देखी है काफी अच्छा प्रोड़क्ट है अगर आप यह डिस्पेंस करना चाहते हैं लैप्टू के लिए तो यह ऐसी कर लेगा अपशें कर दो प्रकार से होगा अंगल बन जाएगा यह आप असानी से यह जिस अध्यक्तानी से लेप्टूप फयां कर सकते हैं आप की नएक ठीक रहेगी और लेप्टूप भी सही रहेगा जो कि इसकी लाइफ बढ़ेगी क्योंकि इसके नीचे से air dispense हो main 같이 rate का यही है कि leptop की जो ear है heat है जब left bak heat होता है तो उसे नीचे space चाहिए होती है काकी air dispense हो सके तो इसके नीचे काफ़ी space वठ जाती है ताकी air नीचे से निकल सके तो air नीचे से निकल रहेगा आप इसे यूज़ कर सकते हैं काम के वक्त काफी अच्छा प्रड़क्ट है आप इसे एमर्णों से पर्चेस कर सकते हैं मैगनाटिक है आप इसे कहीं भी कर सकते हैं बैग में पोकेट में तो मैं तो रिकुमेंड करूँगा कि आप इसे परचेज करें काफी ही लाइट वेट और पोर टेबल है आप इसे असानी से कर सकते हैं अपने लैप्टोप के लिए ये लें ताकि आपके लैप्टोप की लाइफ बढ़ जाए ऐसे ही मेरी वीडियो को देखते रही है और चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत के लМы जाएगे लाइब करें प Brittक आपके लाइब करना मत जाएब करना मत आपके लु